तो दोस्तों जब भी बात करते हैं नेवी या फिर आईसीजी यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड की, तो कहीं ना कहीं आपके माइंड में एक बात जरूर आती है, आखिर पनडुब्बी क्या होती है और भारत के पास कितनी पनडुब्बियां हैं, और उसमें से भी सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट होता है वो होता है nuclear Submarine कितनी है इंडिया के पास और उन पर क्या-क्या काम होता है। आइए इसको डिटेल में समझते हैं मेरे भाई। पहली बात तो यह है कि जब हम यहां पर समझते हैं भारत का परमाणु संचालित पनडुब्बी कार्यक्रम, तो सबसे पहले इसके बारे में डिटेल समझ लेते हैं कि क्या-क्या हुआ था। भारत ने 1970 के दशक में स्वदेशी परमाणु संचालित पनडुब्बी बनाने के लिए एडवांस वेसल टेक्नोलॉजी यानी कि एवीटी कार्यक्रम शुरू किया था। और इस कार्यक्रम को जब इन्होंने शुरू किया तो उस टाइम पर क्या था भैया, 1970 का दशक था। यह कार्यक्रम डीआरडीओ, परमाणु ऊर्जा विभाग और भारतीय सेना की एक संयुक्त परियोजना है। मतलब यहां से यह भी कंफर्म है कि यहां पर एक अकेले नहीं भैया, यहां पर तीन-तीन कंपनियां एक साथ लगी हुई हैं, वो भी भारत की सरकारी कंपनियां। आगे क्या बोला गया है कि INS Arihant श्रेणी की छह पनडुब्बियां रूस की मदद से बनाई जा रही हैं। यहां पर यह कंफर्म हो गया भैया कि हमारे पास छह पनडुब्बियां बनाई जा रही हैं। अब यहां पर यह भी हम समझ लेते हैं कितनी पनडुब्बियों का आज तक भारत ने संचय कर पाया है। आइए एक एक करके समझते हैं मेरे भाई। तो भैया यहां पर अगर हम देखें तो भारत की पहली ली गई परमाणु हमलावर पनडुब्बी आईएनएस चक्र, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली है तो इसके बारे में बहुत जानना जरूरी है। इसके बाद अगर हम बात करें दूसरा है भैया, अच्छा आईएनएस चक्र का नाम एस वन रखा गया क्योंकि इसको हर एक को एक कोड दिया जाता है, तो आईएनएस चक्र को एस वन नाम दिया गया था। INS Arihant जिसको एस टू बोला गया है, आईएनएस अरिघाट जिसका नाम दिया गया अरिघात को एस थ्री, और आईएनएस अरिधमान जिसको कोड दिया गया था एस फोर। भारत की ये चार परमाणु ऊर्जा संचालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बियां हैं और अरिधमान को 16 अक्टूबर 2024 यानी कि हाल ही में लॉन्च किया गया है। अब इसके बारे में थोड़ा सा और समझ लेते हैं वन बाय वन करके। भैया अगर हम यहां पर देखें तो आईएनएस चक्र, आईएनएस चक्र के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। वो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है भैया कि देश की पहली परमाणु पनडुब्बी भी रूस ने ही दिया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। आज जो यहां पर स्टार्ट भी है इस समय जो कार्यक्रम, उसमें कहीं ना कहीं रूस हमारे साथ यानी कि भारत के साथ मिलकर के परमाणु पनडुब्बियों को निर्माण करवा रहा है और ये पूरा का पूरा भारत के लिए किया जा रहा है। और यहां पर जो पहली पनडुब्बी थी वो भी रूस ने ही दिया था। देश की पहली परमाणु पनडुब्बी रूस से 18 दिन में 10,300 किलोमीटर का समुद्री सफर तय किया था और 3 फरवरी 1988 को विशाखापट्टनम पहुंची थी। और एसएसजीएन के 43 को भारत पहुंचाने के बाद आईएनएस चक्र का नाम दिया गया। मतलब कि आईएनएस चक्र का पहला जो नाम था, इसके मतलब इसके पहले जो इसका नाम रखा गया था वो था एसएसजीएन के 43, जो कि रूस ने दिया था, तो रूस पर यह उसको बोला जाता था। लेकिन जब ये भारत पर आई तो इसका नाम रखा गया आईएनएस चक्र, ठीक है ना।
इसके बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने विशाखापट्टनम पहुंच करके देश में इस परमाणु पनडुब्बी का स्वागत भी किया था। आईएनएस को अब यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं देने वाला हूं कि आईएनएस को कोल्ड वॉर खत्म होने के बाद तीन साल के लिए रूस से किराए पर लिया गया था। मतलब ये भारत के लिए परमानेंट नहीं रहने वाला था, ये रूस से आई थी 10,300 किलोमीटर चल करके, और ये सिर्फ और सिर्फ भारत ने इसको किराए पर ले रखा था भैया, ठीक है ना। तो ये तीन साल के लिए रूस ने, रूस से किराए पर भारत ने ले रखा था। और साथ ही साथ भारतीय नौसैनिकों को Charlie class nuclear cruise missile submarine दी गई थी। तब ये पहली बार हुआ था कि किसी देश ने परमाणु पनडुब्बी भी किराए पर ली थी। मतलब ये इंडिया में नहीं, वर्ल्ड में पहली बार ऐसा हुआ था कि कोई एक वर्ल्ड में पहला ऐसा देश इंडिया भी बन गया था कि इसने परमाणु पनडुब्बी को किराए पर ली थी, वो भी तीन साल के लिए। और ये जो तीन साल के लिए लिया गया था, ये लिया गया था रूस से, जिसका नाम यहां पर ला करके रखा गया चक्र, आईएनएस चक्र, लेकिन इसके पहले इसका नाम क्या था, S S G N K forty three, ठीक है। दूसरी अगर हम बात करें INS Arihant की, तो आइए इसके बारे में डिटेल में समझते हैं। इस परियोजना के तहत भारत की पहली बैलिस्टिक मिसाइल, ये भारत में बनी हुई भारत की पहली बैलिस्टिक मिसाइल है, और ये परमाणु ऊर्जा संचालित पनडुब्बी INS Arihant थी। इस पनडुब्बी को 2016 में भारतीय नौसैनिक में शामिल किया गया था। एडवांस वेसल्स टेक्नोलॉजी के तहत बनाई जा रही पनडुब्बियों को अब INS Arihant श्रेणी की पनडुब्बी कहा जाता है। साथ ही साथ शिप बिल्डिंग सेंटर विशाखापट्टनम में इसको निर्माण किया गया, इसको बनाया गया है, और इसका जो वजन है वो है 6000 टन। अगर जलावतरण की बात करें, मतलब कि इसको कब वापस से समुद्र में भेजा गया, क्योंकि पहली बारी बनाया गया, और इसको समुद्र में कब वहां पर भेजा गया, तो भैया जुलाई 2009 में इसको पहली बार समुद्र में भेजा गया है। और कमीशन शामिल किया गया 2016 में भारतीय नौसैनिक में, और कमीशन किया गया 2016 में। तिरासी मेगावाट के दबाव वाले हल्के पानी के रिएक्टर द्वारा समृद्ध यूरेनियम द्वारा संचालित ये एक भारत की पनडुब्बी है, जिसका नाम रखा गया है INS Arihant. अगर इसके बाद हम बात करें आईएनएस अरिघात की, तो अरिघात क्या है, इस श्रेणी की दूसरी पनडुब्बी अरिघात थी। INS Arighaat जो है वो पनडुब्बी को 2017 में लॉन्च किया गया है और इसको अगस्त 2024 में भारतीय नौसैनिक में शामिल कर लिया गया है, ठीक है। इसकी लंबाई की बात करें तो 112 मीटर है और इसको कब जलावतरण किया गया है 2017 में। कमीशन कब किया गया है 2024 में। शिप बिल्डिंग सेंटर यानी कि इसका निर्माण कहां पर किया गया है, विशाखापट्टनम में इसको भी निर्माण किया गया है इसका भी। अगर हम बात करें अरिदमन की, तो INS अरिदमन को भारत ने गोपनीय तरीके से विशाखापट्टनम के शिप बिल्डिंग सेंटर से अरिहंत श्रेणी की तीसरी परमाणु पनडुब्बी INS अरिदमन 2022 में लॉन्च किया था। और भारत की चौथी परमाणु ऊर्जा संचालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी INS Aridhaman को 16 अक्टूबर 2024 में लॉन्च किया गया। इसका कोड नाम एस फोर दिया गया है। यह शिप बिल्डिंग विशाखापट्टनम में निर्मित किए गए, जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया। यह अरिहंत में बड़ी और अधिक सक्षम है भैया। तो यह अरिहंत में बड़ी और अधिक सक्षम है। कुल मिलाकर के कहने का यह मतलब है कि जो सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी की बात करें तो वो क्या है, INS Aridhaman है, ठीक है ना। और ये सबसे लेटेस्ट जो कि अभी हाल ही में इसको लॉन्च किया गया है 2024 में 16 अक्टूबर को। तो कहीं ना कहीं ये इंफॉर्मेशन आपको एक आपके जज्बे को बूस्ट करता है और आपको ये सारी चीजें पता होना भी बहुत ज्यादा जरूरी होती है, कम से कम अपने देश के बारे में चीजें पता हो। और जो सबसे पहली बात मैंने आपको बताया कि जो पहली पनडुब्बी थी वो इंडिया ने खुद से नहीं बनाया था, वो रूस ने दिया था और इंडिया ने उसको लीज पर लिया था, यानी कि किराए पर लिया था तीन साल के लिए। अगर ये इंफॉर्मेशन आप सभी लोगों को पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा और ऐसे इंफॉर्मेशन के साथ के लिए हमारे साथ बने रहिए। सभी को जय हिंद।